नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों दस हज़ार से ज़्यादा पदों पे वैकेंसी निकली है दो राज्यों में, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे जून के महीने में दो स्टेट में बहुत बड़ी वैकेंसी दोस्तों निकल रही है। आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पे कि revenue accountant, clerk, assistant lineman, assistant sub station attendant, junior engineer, civil, mechanical, electrical, इसके अलावा भी दोस्तों यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर की और भी कई डिपार्टमेंट में दोस्तों वैकेंसी निकल रही है।
तो दोस्तों अब यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं, उसमें मैं आपको पूरी आपकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स आपके यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए जो चाहिए होगी सारी बताने वाला हूँ। अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले स्टेट की बात करेंगे पंजाब की। Punjab state power corporation limited की तरफ से जो ऑफिशियल वैकेंसी निकली है उसमें आपको बता दूं कि रेवेन्यू अकाउंटेंट के पद है, CLERK के यहाँ पे पोस्ट रहने वाली है आपकी, junior engineer के पद निकले हुए, assistant lineman, assistant sub station attendant की दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी निकली है। टोटल दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे छब्बीस सौ से ज़्यादा वैकेंसी आपकी निकली है। और दोस्तों यहाँ पे पोस्ट का यहाँ पे कैटेगरी वाइज देख लेते हैं कि नॉन टेक्निकल पोस्ट कितनी है और आपकी टेक्निकल पोस्ट कितनी रहने वाली है। नॉन टेक्निकल पोस्ट दोस्तों यहाँ पे टेबल ए के अंदर दे रखी है रेवेन्यू अकाउंटेंट एंड CLERK की। आपको दोस्तों यहाँ पे कैटेगरी वाइज बता रखी है। टोटल पोस्ट की बात करें तो दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे 549 टोटल पोस्ट आपकी रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों अगर टेक्निकल पोस्ट की बात करें तो टेक्निकल पोस्ट में junior engineer की आपके यहाँ पे असिस्टेंट लाइनमैन की, असिस्टेंट सब स्टेशन अटेंडेंट की यहाँ पे टोटल मिला के अगर पोस्ट है देखें तो दोस्तों यहाँ पे कैटेगरी वाइज बता रहे कि सत्रह सौ पिचहत्तर, पच्चीस और दो सौ नब्बे टोटल मिला के दोस्तों आपके यहाँ पे छब्बीस सौ नब्बे टोटल पोस्ट आपकी होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता देंगे आगे कि हम यहाँ पे कि आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है। दोस्तों अगर इसेंशियल क्वालिफिकेशन देखें तो यहाँ पे रेवेन्यू अकाउंटेंट की बता रखी है कि आपके पास फुल टाइम रेगुलर बीकॉम की डिग्री होनी जरूरी है मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स के साथ में, या फिर आपके पास एमकॉम की डिग्री होनी जरूरी है रेगुलर यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में, या फिर अगर आपने यहाँ पे सी ए इंटर या फिर I C W A I inter दे रखा तो आप फिर भी यहाँ पे क्वालिफाई एलिजिबल हो एग्जाम के लिए। CLERK की दोस्तों बात करें तो आपके पास बैचलर डिग्री होना ज़रूरी है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे टेक्निकल डिग्री की बात करें तो टेक्निकल डिग्री में आपको बता दूं कि आपके पास तीन या चार साल का डिप्लोमा होना ज़रूरी है, या फिर आपके पास यहाँ पे बीटेक की डिग्री होना ज़रूरी है मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स के साथ में। और दोस्तों असिस्टेंट लाइनमैन के लिए बता रखी है यहाँ पे कि आपके पास मैट्रिकुलेशन और equivalent and national and apprenticeship certificate, दोस्तों यहाँ पे आपके पास अगर आपने आईटीआई कर रखी है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो असिस्टेंट लाइनमैन के लिए। और ऐसे ही दोस्तों यहाँ पे असिस्टेंट सब स्टेशन अटेंडेंट के लिए आपको बता दूं कि full time regular diploma in electrical engineering with sixty percent marks, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, या फिर आपके पास इंस्ट्रूमेंटेशन में सिक्सटी परसेंट मार्क्स, या फिर आपके पास आईटीआई या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रीशियन वायरमैन में आपके पास यहाँ पे मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है। साथ ही साथ दो साल का एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है यहाँ पे।
अब दोस्तों यहाँ पे पे स्केल देख लेते हैं। दोस्तों पे स्केल काफ़ी अच्छा बता रखा है, यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी सैलरी मिलने वाली है। आपके बता दूं दोस्तों मैं कि आपको नॉलेज होना जरूरी है पंजाबी लैंग्वेज का। एज लिमिट दोस्तों यहाँ पे मिनिमम अट्ठारह साल बता रखी है, मैक्सिमम यहाँ पे सैंतीस साल बता रखी है। अब दोस्तों यहाँ पे फॉर्म की डेट देख लेते हैं कि आपके यहाँ पे फॉर्म कब भरे जाएंगे, आपके यहाँ पे एग्जाम का यहाँ पे सिलेबस क्या रहने वाला पूरा दोस्तों यहाँ पे डिटेल में बता रखा है। एक एक चीज़ें मैं आपको बता नहीं सकता, लेकिन एक बार आप यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर देख लीजिएगा। अगर दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आपको बता दूं कि एससी कैटेगरी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी को छोड़कर यहाँ पे सभी कैटेगरी के लिए नौ सौ चौवालीस रुपये चार्ज लगने वाला है। एससी कैटेगरी के लिए यहाँ पे पाँच सौ नब्बे बता रखा है और पीडब्ल्यूडी के लिए भी यहाँ पे पाँच सौ नब्बे रुपये चार्ज लगने वाला है। इसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे आपके यहाँ पे स्टार्टिंग डेट और आपके यहाँ पे लास्ट डेट कब रहने वाली एग्जाम की। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट बता रखी है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की इकतीस तारीख से आपके यहाँ पे फॉर्म चालू होंगे। क्लोजिंग डेट आपके यहाँ पे छब्बीस जून बताई जा रही है, बीस जून बताई जा रही है। और दोस्तों आपकी क्लोजिंग डेट एप्लीकेशन की आपको बता दूं कि दो सात बता रही है, मतलब कि दो सात आपके यहाँ पे एप्लीकेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस की जमा कराने की दो जुलाई बताई जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पे पंजाब स्टेट में वैकेंसी निकली है, काफ़ी अच्छे पद है दोस्तों, यहाँ पे छब्बीस सौ से ज़्यादा पदों पे वैकेंसी है, जरूर भरिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे दूसरे विभाग की। दोस्तों इसके अलावा दूसरी वैकेंसी यहाँ पे बिहार के अंदर निकली हुई मेडिकल ऑफिसर की। दोस्तों आपको बता दूं कि चार मई से आपके आवेदन स्टार्ट हो चुके थे और आपके यहाँ पे लास्ट डेट चौबीस मई है। दोस्तों कल आपके यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली है। अगर आपने यहाँ पे फॉर्म नहीं भरा है मेडिकल ऑफिसर का तो आप भर सकते हैं। छः हज़ार छः सौ अड़तीस दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है। और दोस्तों मेडिकल ऑफिसर में दो स्पेशलिस्ट मेडिकल ऑफिसर की और जनरल मेडिकल ऑफिसर की दो पोस्ट यहाँ पे निकली हुई है। टोटल यहाँ पे छह हज़ार से ज़्यादा पदों पे वैकेंसी है। लास्ट डेट दोस्तों यहाँ पे कल की रहने वाले। इसके बारे में भी ब्रीफ में देख लेते हैं एक बार कि आपके दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। इसके अलावा आपकी एज लिमिट क्या रहने वाली है। दोस्तों एज लिमिट यहाँ पे अनारक्षित पुरुष के लिए सैंतीस वर्ष बता रखी है, अनारक्षित महिला के लिए चालीस वर्ष, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला के लिए यहाँ पे बयालीस वर्ष बता रखी है, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष महिला के लिए यहाँ पे चालीस वर्ष बता रखी है। दोस्तों इसके बाद हम बात करेंगे आपके यहाँ पे एप्लीकेशन की फीस क्या रहने वाली है। तो दोस्तों एप्लीकेशन की फीस के लिए आपको बता दूं मैं कि अगर यहाँ पे यहाँ पे सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अगर आप हो तो आपके यहाँ पे दो सौ रुपये चार्ज लगने वाला है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए दोस्तों यहाँ पे पचास रुपये, आरक्षित अनारक्षित वर्ग की महिला उम्मीदवार के लिए बिहार राज्य के स्थायी निवासी के लिए पचास रुपये, राज्य के बाहर के उम्मीदवार चाहे वे किसी भी वर्ग के महिला या पुरुष हो आपके यहाँ पे दो सौ रुपये चार्ज लगने वाला है। तो दोस्तों ये है मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी बिहार में निकली है, छः हज़ार से ज़्यादा पदों पे वैकेंसी है। टोटल मिला के दोस्तों अगर देखें तो दोनों यहाँ पे स्टेट में टोटल दस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी निकली हुई है। आप भरना चाहते तो भर सकते हैं। अगर वीडियो दोस्तों अच्छा लगे तो उसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में।